अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। hello dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसे कि थंबनेल में आपने देखा ही होगा आज का कटिंग क्या होने वाला है। दोस्तों, डबल ब्रेस्ट गर्ल्स Waistcoat ki cutting जो मैं आपको सिंपल तरीके से बताऊंगा, तो video को पूरा देखें दोस्तों। पूरा देखिएगा तो आप सीख पाएंगे कुछ, आधा देखिएगा कुछ भी समझ में नहीं आएगा, तो video को पूरा देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। मेजरमेंट स्क्रीन पर शो कर रहा है, इसी मेजरमेंट से कटिंग कर रहे हैं। सबसे पहले नीचे से एक मार्किंग करेंगे इस तरीके से, यहाँ से ले लेंगे साढ़े चार इंच पर। डबल ब्रश का है जो फोटो आने फोटो पर आप देख रहा है थंबनेल में। स्ट्रेट कर लेंगे। लेंथ है बाईस इंची, आधा इंची प्लस करके लेंगे। ये जो मार्किंग है यहाँ से लेंगे साढ़े बाईस इंच पर। यहाँ से शोल्डर डाउन करेंगे पौने दो इंची, आर्मोल डाउन करेंगे चेस्ट का फोर भाग, तो चेस्ट का फोर भाग नाइन इंची। अगर ये बॉयज़ का होता तो हम आधा इंची प्लस करते, तो ये गर्ल्स का है तो हम नाइन पे ही रखेंगे चेस्ट का फोर भाग। साढ़े चौदह पर वेस्ट का मार्किंग करेंगे, स्ट्रेट मार्किंग कर लेंगे। कॉलर है साढ़े चौदह इंची, उसको पाँच में डिवाइड करेंगे तो तीन इंच में एक सूत कम आ रहा है तो पौने तीन इंच ले लेंगे। शोल्डर है पंद्रह इंची, पंद्रह का हाफ, साढ़े सात, आधा इंची स्टिचिंग। चेस्ट है छत्तीस इंची, छत्तीस का फोर भाग नाइन इंची। यहाँ से डेढ़ इंची लूजिंग देंगे, एक इंची मार्जिन। वेस्ट है इकतीस इंची, थर्टी वन, फोर भाग पौने आठ इंची, डेढ़ इंची लूजिंग, एक इंची मार्जिन। हिप है सैंतीस इंची, थर्टी सेवन, फोर भाग सवा नौ इंची, डेढ़ इंची लूजिंग, एक इंची मार्जिन।
अब दोस्तों वी नेक है तो वी नेक के लिए अगर बॉयज़ का होता तो हम यहीं से वी नेक शेप देते हैं, लेकिन गर्ल्स का है तो हम एक इंची ऊपर करके लेंगे, क्योंकि अगर हम यहीं से यहाँ से भी शेप देंगे तो ये, अगर यहाँ से भी शेप देंगे तो ये नेक ज़्यादा नीचे हो जाएगा, गर्ल्स का है तो हम एक इंची ऊपर करके लेंगे। डबल ब्रेस्ट का मार्किंग यहाँ से, वेस्ट का जो मार्किंग है यहाँ से डेढ़ इंची ऊपर लेंगे इस तरीके से। यहाँ से ले लेंगे दो इंची। इन सभी मार्किंग को ऐसे मार्किंग कर लेंगे। दोस्तों यहाँ जितना है इसको इसे रखेंगे, पौने इंची माइनस करेंगे राउंड शेप देने के लिए। सभी को स्केल की मदद से इसे मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। यहाँ से एक इंची नीचे लेंगे। अगर ये बॉयज़ का होता तो हम यहाँ से दो इंची नीचे लेते हैं, क्योंकि बॉयज़ का बैक दो इंची कम रहता है। लेकिन आपने फ़ोटो में देखा होगा यह बैक फ्रंट सेम ही है, तो हम ज़्यादा डाउन नहीं करेंगे, यहाँ से एक इंची डाउन करेंगे। अब इसको ऐसे मार्किंग कर लेंगे जो दो इंच पर मार्किंग किया था यहाँ से इस तरीके से। दोस्तों यहाँ से हम साढ़े चार इंची लेंगे, इसको ऐसे स्ट्रेट कर लेंगे इस तरीके से। अब यहाँ से ऐसे भी शेप देंगे, देखिए यहाँ से इस तरीके से, इस तरीके से भी शेप दें। अब यहाँ से एक इंची मार्जिन के लिए ले लेंगे इस तरीके से। तो देखिए दोस्तों मार्किंग कंप्लीट हो गई है, इसकी कटिंग कर लेते हैं। ये राउंड शेप दे देंगे यहाँ से ताकि कटिंग करने में आसानी हो। तो चलिए दोस्तों कटिंग करते हैं।
देखिए दोस्तों, फ्रंट की कटिंग हो गई है। बैक काटेंगे। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा मार्जिन है कट लगा लेंगे, तो यहाँ से मुड़े एक्स्ट्रा मार्जिन से। बैक को ऐसे रखेंगे दोस्तों, इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। ये जो स्टैंड मार्किंग है यहाँ से बैक को रखेंगे, ये वाला स्टैंड मार्किंग से इस तरीके से। इसको यहाँ से ऐसे मार्किंग कर लेंगे इस तरीके से। यहाँ पे सवा इंची फोल्डिंग के लिए डेढ़ इंची सवा इंची आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। मैं यहाँ से सवा इंची लूँगा। अब यहाँ से ले लेंगे पौने दो इंची, डाउन करेंगे एक इंची इस तरीके से। दोस्तों बहुत ही इजी है, आप एक से दो बार देखेंगे तो हंड्रेड परसेंट सीख जाएंगे। यहाँ जितना हमने लगाया था तो क्वार्टर इंची प्लस करके लेंगे इस तरीके से। फ्रंट में जितना लगाया था यहाँ से क्वार्टर इंची प्लस करके लेंगे इस तरीके से। इसको राउंड शेप दे देंगे, इसको भी राउंड शेप दे देंगे इस तरीके से। तो देखिए दोस्तों, बैक की मार्किंग कंप्लीट हो गई। इसकी भी कटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ से कटिंग करेंगे। देखिए दोस्तों, बैक की भी कटिंग हो गई है। इसकी Fashion काटते हैं, Fashion कैसे काटते हैं वो भी देख लें आप।
फैशन काटने के लिए फ्रंट को लेंगे ऐसे इस तरीके से, ऐसे सेम काटेंगे। यहाँ से दो इंच लेंगे, यहाँ से भी दो इंच लेंगे, इसको ऐसे स्ट्रेट कर लेंगे। इस तरीके से कटिंग कर लें। बाकी जो बचेगा उसमें हमारा लाइनिंग आएगा। तो, तो देखा दोस्तों, अभी आपने double breast V shape girls waistcoat की कटिंग किस तरीके से की जाती है, मैंने सिंपल तरीके से आपको बताया। तो दोस्तों चैनल में पहली बार आया है तो लाइक शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं, ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि इसी तरह हम जब भी video अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी और video में, तब तक के लिए बाय। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह।